हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आर के डायरेक्ट क्लासेस में। आज हम लेके आए हैं एक करंट अफेयर की सीरीज़ जिसका आज पहला वीडियो है। तो आज के वीडियो में हम पढ़ेंगे इम्पोर्टेंट फिफ्टीन करंट अफेयर के क्वेश्चन। हम ये है सीरीज़ रोज़ाना करेंगे, रोज़ाना नए नए क्वेश्चन जो राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हो रही नई नई चीज़ें उसके बारे में लेके आएंगे। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूर्ण देखें। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन दिया गया है कि किस देश से ताइवान ने एफ सिक्सटीन जेट विमान खरीदे? किस देश से ताइवान ने एफ सिक्सटीन जेट विमान खरीदे? यहाँ पे ऑप्शन में दे रखा है रूस से, चीन से, अमेरिका से, फ्रांस से। आपको क्या लगता है क्या हो सकता है इसमें? इसका सही आंसर है अमेरिका से। अब ताइवान के पास पहले से 150 जेट विमान हैं, कौन से? एफ सिक्सटीन, और वह अमेरिका से छियासठ नए मंगवा रहा है, तो उसके पास कुल कितने हो जाएंगे? सिक्स वन टू, दो सौ सोलह। तो ताइवान ने एफ सिक्सटीन जेट विमान किस देश से खरीदे? अमेरिका से। अब इसका सेकंड क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन, ताजा आंकड़ों के अनुसार कार्बनिक खेती में भारत का विश्व में स्थान है। अब इसने कह रहा कि कार्बनिक खेती में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है, तो उसका आंसर क्या हो जाएगा? पहला। क्या हो जाएगा? पहला। अब आगे देखते हैं question number third. Question number third में दे रखा है कि Swachh Bharat mission S B M, Swachh Bharat mission Akademi का उद्घाटन किस शहर में किया गया है? इसका आंसर हो जाएगा नई दिल्ली। क्या हो जाएगा? नई दिल्ली। और आपको ध्यान रखना है कि नई दिल्ली में पहला प्लाज्मा बैंक भी खोला गया है, पहला प्लाज्मा बैंक भी खोला गया और वहां पर मुख्यमंत्री घर घर राशन योजना भी शुरू की गई है। तो स्वच्छ भारत मिशन अकादमी का उद्घाटन किस शहर में किया गया? तो क्या आंसर हो जाएगा? नई दिल्ली। क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं।
फोर क्वेश्चन है, महात्मा गांधी सेतु जो हाल ही समाचारों में देखा गया था, किस राज्य में स्थित है? जो महात्मा गांधी सेतु है वह किस राज्य में स्थित है? क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर हो जाएगा बिहार। क्या हो जाएगा? बिहार। अब ये जो महात्मा गांधी सेतु है, सेतु का मतलब क्या होता है? पुल। यह किस नदी पर बसा हुआ है? तो गंगा नदी पर। किस नदी पर बसा हुआ है? गंगा नदी पर। और यह पटना और बिहार को जोड़ने वाला पुल है, एकमात्र पुल। वो भी ऐसा पुल जो एक ही नदी पर बना गया है, एक ही नदी पर बना हुआ है। कौन सी नदी पर? गंगा नदी पर। और यह दुनिया का सबसे लंबा पुल है, एक ही नदी पर बनाया हुआ। और यह वर्तमान में राष्ट्रीय राजमार्ग 19 का भी हिस्सा है। तो महात्मा गांधी सेतु कहाँ पर है? बिहार में। कौन सी नदी के किनारे है? कौन सी नदी पे बना हुआ है? गंगा नदी पे। चलो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देख लेते हैं अपन। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ दे रखा है, कोविड 19 का मुकाबला करने के लिए एंटीगुआ और बारबुडा को एक लाख मिलियन अमेरिकी डॉलर प्रदान की। फ्रांस ने, दक्षिण अफ्रीका ने, चाइना ने, भारत ने। क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर हो जाएगा डी, भारत ने। अब भारत ने वहां पर दिया तो वहां पर एक संस्था है या एक कैरेबिया, मतलब ये जो देश आते हैं, ये एंटीगुआ, बारबुडा और भी कई देश आते हैं, तो उनका एक समुदाय है, उस समुदाय का नाम है कैरिबिया ई। कैरिबियाई समुदाय, उस समुदाय में 20 विकासशील देश आते हैं, 20 विकासशील देश आते हैं, उसका समूह है। तो और करी जो ये समुदाय है उस समुदाय को क्या कहते हैं? करीकॉम। तो जो करीकॉम है उसके तहत एंटीगुआ और बारबुडा को एक लाख मिलियन अमेरिकी डॉलर प्रदान किए भारत ने। अब ये जो कैरिकॉम है उसका गठन कब हुआ? उसका गठन हुआ उन्नीस सौ तिहत्तर में। कब हुआ? उन्नीस सौ तिहत्तर में। और इसका प्रथम शिखर सम्मेलन न्यूयॉर्क में हुआ 2019 में, भारत और कैरिकॉम के बीच। ठीक है क्या? चलो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, फिफ्थ आपके दे रखा है कि 13 अगस्त 2020 को, 13 अगस्त 2020 को किस देश ने उन्नत मिसाइल रक्षा प्रणाली एरो टू का सफल परीक्षण किया है? उत्तर कोरिया ने, पाकिस्तान ने, इजरायल ने या रूस ने? क्या आंसर होगा इसका? इसका आंसर हो जाएगा इजरायल ने। अब इजरायल जो देश है उस देश की कैपिटल कौन सी है? यरूशलेम। कौन सी है? यरूशलेम। और वहाँ का जो ये रक्षा प्रणाली है एरो टू, वह क्यों बनाया गया? तो उस मिसाइल का विकास क्यों किया गया? तो जो लेबनान और गाजा है, लेबनान और गाजा, ये जो अंदर के देश है उसके आसपास दोनों से इस देश पर दागे जाने वाले मध्यम दूरी के रॉकेटों के खिलाफ, मतलब यहाँ से भी रॉकेट इस इजराइल पे गिराते थे और गाजा से भी इस देश पे मिसाइलें दागते थे। तो उस मिसाइल, जो मिसाइल है उस मिसाइल को मतलब मारने के लिए, मतलब उस मिसाइल की जो रक्षा प्रणाली है मिसाइल, उससे भी खतरनाक मिसाइल एरो टू का सफल परीक्षण किया, उस मिसाइल का, उस मिसाइल की बराबरी करने के लिए। अब क्वेश्चन नंबर सेवन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन, भारतीय मूल की कमला हैरिस को किस देश ने अपने उपराष्ट्रपति पद उम्मीदवार के लिए नामांकित किया? तो इसका आंसर क्या होगा? बी, अमेरिका। अब अमेरिका ने कमला हैरिस, यहाँ पे कमला होगा, कमला हैरिस, ठीक है क्या? कमला हैरिस को किसने अब उपराष्ट्रपति पद के लिए नामांकित किया है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बिडेन। अब ये बिडेन कौन है? तो बिडेन वह है जो बराक ओबामा जब वहां का राष्ट्रपति था उसके काल में बिडेन क्या था? उपराष्ट्रपति था। ठीक है, ये ध्यान रखना आपको। बिडेन ने कमला हैरिस को अपने देश के उपराष्ट्रपति पद के लिए नामांकित किया है उम्मीदवार के तौर पर। तो यह किस देश से उम्मीदवार के लिए नामांकित हुई है? अमेरिका से। क्वेश्चन नंबर एट, एट में दे रखा है, हाल ही में प्रधानमंत्री हसन दियाब ने इस्तीफे की घोषणा की है, वे किस देश के प्रधानमंत्री हैं? तो यह किस देश के प्रधानमंत्री हैं? लेबनान के। अब लेबनान अभी बहुत सुर्खियों में रहा है, क्यों? क्योंकि वहां पर 4 अगस्त को बहुत सारी 3000 टन संग्रहित अमोनियम नाइट्रेट था, उसमें विस्फोट हो गया। उस विस्फोट के तहत 170 तो मर गए और 6000 लोग घायल हो गए। तो हसन दियाब ने इस्तीफा दिया, वह किस देश के प्रधानमंत्री थे? लेबनान के। चलो क्वेश्चन नंबर देख लेते आगे। नाइन नाइन क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य ने इंदिरा वन वितान योजना की शुरुआत की है? इसका आंसर है, क्या हो जाएगा? द छत्तीसगढ़। आगे देखते हैं question number ten. Question number ten दे रखा है कि किस राज्य में पहला रेशम उत्पादन एवं प्रशिक्षण केंद्र स्थापित किया जाएगा? केरल में, असम में, मणिपुर में के अरुणाचल प्रदेश में? क्या आंसर होगा इसका? इसका आंसर हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश में। देखते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन। हाल ही में महिंदा राजपक्षे ने श्रीलंका के प्रधानमंत्री के रूप में लगातार कौन सी बार शपथ ली? महिंदा राजपक्षे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसने श्रीलंका के प्रधानमंत्री के रूप में लगातार कौन सी बार शपथ ली? तो इसका आंसर क्या होगा? चौथी बार, तीसरी बार, दूसरी बार या पांचवी बार? सोचो क्या हो सकता है इसका आंसर। इसका आंसर होगा चौथी बार। अब जो राजपक्षे हैं, महिंद्रा राजपक्षे, वह उस उन्होंने जुलाई 2020 को अपनी राजनीति के कितने वर्ष पूरे कर लिए? 50 वर्ष। 50 वर्ष पूरे कर लिए जुलाई में ही। और वह दो बार राष्ट्रपति भी बन चुके हैं। तो ध्यान में रखना कि दो बार राष्ट्रपति बन चुके हैं और वर्तमान में वे प्रधानमंत्री के रूप में चौथी बार शपथ ले रहे हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ट्वेल्व दे रखा है कि विश्व हथकरघा दिवस कब मनाया जाता है? विश्व हथकरघा दिवस 6 अगस्त, 7 अगस्त, 8 अगस्त या 16 अगस्त? तो इसका आंसर क्या होगा? 7 अगस्त। ध्यान रखना कि राष्ट्रीय हथकरघा दिवस कब मनाया जाता है, तो इसका आंसर क्या होगा? 7 अगस्त। क्वेश्चन नंबर 13, विश्व जैविक ईंधन दिवस कब मनाया जाता है? विश्व जैविक ईंधन दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर क्या होगा? 5 अगस्त, 8 अगस्त, 10 अगस्त या 12 अगस्त? इसका आंसर क्या हो सकता है? जल्दी बोलो।
क्या होगा इसका आंसर? 10 अगस्त। तो 10 अगस्त के दिन ही विश्व जैविक ईंधन दिवस मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 14, हाल ही में संन्यास लेने वाले बतौर विकेटकीपर महेंद्र सिंह धोनी ने एक रन की पारी किस देश के विरुद्ध खेली थी? क्रिकेट प्रेमी जो है वो जल्दी बताइए, क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर होगा श्रीलंका के। अब उन्होंने किस राज्य में, किस स्टेडियम में खेल खेलते हुए ये बनाया था और श्रीलंका के कितने रन थे? तब श्रीलंका के रन थे दो सौ अट्ठानवे। कितने रन बनाए थे? दो सौ अट्ठानवे रन। और संगकारा उनका जो प्लेयर था उन्होंने बनाए थे एक सौ अड़तीस रन। कितने रन बनाए थे? एक सौ अड़तीस। और यह जो मैच हुआ वह जयपुर के सवाई मानसिंह स्टेडियम में हुआ था। अब इन्होंने कहा था इसने जो श्रीलंका था उसके विरुद्ध सर्वाधिक वनडे रन किसने बनाए, तो उसका आंसर क्या हो जाएगा? सचिन तेंदुलकर। क्या हो जाएगा? सचिन तेंदुलकर। और सबसे अधिक वनडे रन किसने बनाई पूछेगा तो का आंसर होगा सचिन तेंदुलकर। ठीक है, अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 15। वाशिंगटन ब्रॉकेट समझौते के तहत राजनयिक संबंध स्थापित करने की सहमति व्यक्त करने वाला देश कौन सा है? अ जॉर्जिया लेबनान, ब इराक ईरान, स ओमान यमन, द यूएई और इजरायल। क्या आंसर होगा इसका? जल्दी बोलो, क्या हो सकता है इसका आंसर? इसका आंसर है द यूएई और इजरायल। Thank you, आप सबने इस वीडियो को पूरा देखा और हम फिर से रोज़ाना इसी तरह की वीडियो लाते रहेंगे। आज तो थोड़ा लेट हो गया, लेट इसको अपलोड किया, लेकिन कल सुबह सात या आठ बजे से पहले अपलोड कर देंगे। तो धन्यवाद आपका। जो इस चैनल पर नए हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देवे और जो पहले से जुड़े हुए उन सबको मेरा धन्यवाद। शुभ दिन।